नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का sanskriti ias यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे लाशों के व्यापार की राजधानी बन गई कोलकाता। दरअसल जैसा कि हम सभी आज के समय में कोलकाता रेप मर्डर केस से परिचित हैं, मौमिता देवनाथ का ये केस है और हम लोग आज भी न्याय की मांग कर रहे हैं। चीज़ें अभी भी बहुत अधिक सुलझी नहीं है, लेकिन सीबीआई आरजी कर मेडिकल कॉलेज के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष से लगातार बातचीत कर रही थी, उससे जांच पड़ताल कर रही थी। जांच पड़ताल के दौरान यह मामला सामने आया है कि कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष लाशों के अवैध व्यापार से जुड़े हुए थे। ये अपने आप में सनसनीखेज है और इस मामले के उठते ही यह भी सामने आया कि कोलकाता से लाशों का व्यापार आज की ही कहानी नहीं है, यह एक दशकों पुरानी प्रथा है और ये लगातार चली आ रही है और आज भी व्यवस्था में बनी हुई है। कैसे बनी हुई है, क्या है जुड़ी हुई चीज़ें, सभी चीज़ों को हम लोग समझते हैं अच्छे से, तो इसीलिए बढ़ते हैं आगे। कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष पर शवों की अवैध बिक्री का आरोप लगा है, जिस वजह से हम लोग ये न्यूज पढ़ रहे हैं। शवों की अवैध बिक्री का ये आरोप संदीप घोष पर लगाया है अस्पताल के पूर्व उपाधीक्षक अख्तर अली ने। इन्होंने बताया कि ये बहुत बार ऐसे कार्य कर चुके हैं, इस काम में ये शामिल थे, कई बार पकड़ा भी गया है। इन्होंने एक अच्छी खासी मोटी रकम बनाई है। जिन साहब की हम लोग बात कर रहे हैं वो यही है, संदीप घोष। इसी के द्वारा सारा काम ये किया गया है। ठीक है, अब इसके साथ साथ ही जहां पर ये आरोप लगा है कि आप इस प्रकार से शवों की अवैध बिक्री करते थे, तो वहीं पर यह भी पता लगा है कि बांग्लादेश में तस्करी करने वाले एक खतरनाक ऑपरेशन में भी इनका नाम शामिल आया है। जिस ऑपरेशन में इनका नाम शामिल था उसमें बायोमेडिकल कचरे और मेडिकल सप्लाई बांग्लादेश की जाती थी। अब ये जब बांग्लादेश में सब कुछ किया था तो माना जा रहा है कि इन्होंने काफी सारा इलीगल काम इसी पूरे के पूरे ऑपरेशन के तहत किया है और अच्छी खासी रकम बनाई है, जिस वजह से सब कुछ हम लोग देख पा रहे हैं। तो एक बड़ा मामला है अपने आप में, लाशों की बिक्री कर देना, बेच देना दिक्कतों वाली स्थिति है और सभी चीजें स्पष्ट नहीं है, लेकिन इंक्वायरी अभी भी चल रही है। लेकिन कोलकाता में लाशों की बिक्री का इतिहास काफी लंबा है। लंबा क्यों? क्योंकि कोलकाता में 200 से ज्यादा सालों से मानव कंकालों की तस्करी हो रही है गुप्त रूप से। ये चल रहा है व्यवस्था में। अंग्रेजों के समय से ही माना जाता है कि यह व्यापार हो रहा है कोलकाता से, और खास तौर पे कोलकाता से बांग्लादेश सामान भेजा जा रहा है, क्योंकि बहुत ईजी है वहां से चीजों को ट्रांसफर कर देना। तो कोलकाता से अवैध रूप से सामान सारा जो है वह पहुंच जाता है बांग्लादेश, उसके बाद जहां भी दुनिया में उसको पहुंचना है वह पहुंच जाया करता था। यह दुनिया भर के विश्वविद्यालयों और अस्पतालों को लाश सप्लाई करने का काम करता है कोलकाता। अंग्रेजी काल से जुड़ी हुई जड़ें, और इस दौरान यह देखा जाता था कि अंग्रेजों के द्वारा कब्रों के लुटेरों को नियुक्त किया जाता था। ये जो कब्रों के लुटेरे होते थे भारतीय कब्रिस्तान में रात के समय जाते थे, रात के समय जाने के बाद कब्रों को वैसे का वैसे ही रहने दिया करते थे, खोद के उसके अंदर से लाशों को निकाल लिया करते थे। लाशों को निकालने के बाद कब्र को पूरा सेट कर दिया करते थे, पता नहीं चलता था किसी ने बाद में खोला भी है कब्र को, बस लाश गायब होती थी। लोग आते थे, इबादत के लिए, मिलने जुलने के लिए अपने लोगों से, लेकिन उसके अंदर वो मौजूद ही नहीं हुआ करते थे और इन लाशों को दुनिया में अलग अलग देशों में सप्लाई कर दिया जाता था। इस प्रकार की स्थिति बनी होती थी। तो कब्रों को खोद कर लाशों को निकाल करके घिनौनी प्रथा जो थी, ये प्रथा आज भी बनी हुई है और आज भी लोग इस प्रकार की चिंताओं में रहते हैं और ऐसे काम करते हुए देखते हैं। लाशों को खोद करके शवों को बेच दिया जाता है। कोलकाता के कई इलाकों में दशकों से कब्रिस्तानों में गड़बड़ी की जाती रही है और कब्रें लंबे समय से खाली पड़ी हुई हैं बहुत सारी, ये सब कुछ देखा जा रहा है, ऐसे मामले चल रहे हैं। तो कोलकाता की कहानी कुछ इस प्रकार है कि अंग्रेजों के काल से ही ये लाशों के व्यापार की राजधानी बन गई थी। आज भी प्रथा खत्म नहीं हुई है, बनी हुई है यथावत। ठीक है, चलिए आगे चीजों को समझते हैं। लाश व्यापार पर प्रतिबंध, जैसे कि आपको मैंने बताया कि अवैध व्यापार की स्थिति है, व्यापार लीगल नहीं है। लीगल क्यों नहीं है? क्योंकि हमारे देश में इसके लिए कानून है, उस कानून की वजह से ही ये सारा का सारा काम इलीगल ही माना जाता है। 16 अगस्त 1985 को आधिकारिक तौर पर मानव अवशेषों के निर्यात पर केंद्र सरकार ने बैन लगा दिया गया था, यानी कि देश भर में कहीं से भी आप मानव अवशेषों को, मानवों के शरीर को बेचेंगे नहीं, दूसरे देश में निर्यात नहीं करेंगे, ये सारा का सारी चीजें रोक दी जाती हैं। सब कुछ रोक दिया गया, लेकिन रोकने के बाद चीजें बहुत सारी सामने आई। पता लगा कि रोका क्यों गया, पूछा गया कि क्यों हुआ ऐसा, तो पता लगा कि देश में एक घटना चल रही है लंबे समय से, लोगों का मर्डर किया जा रहा है। दरअसल लोगों का निर्यात करने के लिए, लाशों का निर्यात करने के लिए लोगों को चोरी छुपे जानबूझ के मारा जाता था। हॉस्पिटल्स में भी ये प्रथा चलती थी कि लोग इलाज करवाने जाते थे, उन्हें गलत इंजेक्शन दे दिया जाता था जिससे वो डेड बॉडी में बदल जाया करते थे। ये सब कुछ होता रहा है। अब जैसे ही ये सारे के सारे मामले सामने आने लगे, मामले कोर्ट पहुंचे, सरकार तक पहुंचे, तो सरकार को समझ में आया कि ये जो व्यापार हो रहा है ना शरीर का, मृत शरीरों का, इसकी वजह से लोगों की जान जान की जान ली जा रही है और पता नहीं चलता, क्योंकि मारने के बाद लोगों की लाशों को लपेट करके बक्से में बंद करके या किसी और प्रकार से दूसरे देशों में ट्रांसफर कर दिया जाता था, तो सबूत वगैरह बाकी चीजें नहीं समझ में आती थी, ये दिक्कतें रहा करती थी। तो जब चीजें आगे बढ़ी, कोर्ट तक पहुंची, सरकार तक पहुंची, तो इसी वजह से इस सभी चीजों पर रोक लगा दी गई, निर्यात पर रोक लगा दी गई। लेकिन अभी भी यह सभी चीजें बढ़ रही है देश में, खत्म नहीं हुई है पूरी तरह से, यह भी देखने को मिलेगा। भारत में कंकालों का बाजार काफी बड़ा है। दरअसल जैसे जैसे भारत में मेडिकल कॉलेज बढ़ रहे हैं, मेडिकल कॉलेजेस के बढ़ने के साथ साथ भारत में मृत शरीर की डिमांड भी बढ़ती जा रही है। मुन्ना भाई एमबीबीएस मूवी सबने देखी होगी, अब ये मत कह देना कि सर नहीं देखी है, इतनी पुरानी मूवी है, इतनी इंटरेस्टिंग है, सबको पता है। मुन्ना भाई एमबीबीएस के अंदर मुन्ना भाई जो थे संजय दत्त, वो खुद फोन करते हैं, सर्किट एक लाश का इंतजाम करो। सर्किट एक लाश लेकर के आता भी है वहां पर। तो मेडिकल कॉलेजेस के अंदर यह होती है सिस्टम पूरा का पूरा कि आपको लाश पर, डेड बॉडीज के ऊपर ही सभी प्रैक्टिकल्स अपने करने होते हैं, चीज़ों को डायरेक्टली ही समझना होता है, क्योंकि बाद में ऑपरेशन करने पड़ेंगे तो ऊपर से नहीं चीज़ों को समझा सकता हूँ, तो इसलिए डेड बॉडीज पे ही सारे काम किए जाते थे।
तो इसी वजह से जैसे जैसे भारत के अंदर मेडिकल कॉलेज बढ़े, लाशों की डिमांड भी बढ़ती चली गई। अब लाशों की डिमांड बढ़ रही थी, ये सब कुछ हम देख रहे थे, तो भारत सरकार के द्वारा उन्नीस सौ पचासी में मानव अवशेषों को निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया गया। लेकिन प्रतिबंध लगाने के बावजूद मानव हड्डियों का अवैध व्यापार बना रहा और चल रहा है अभी तक। ठीक है, द नेशनल न्यूज की एक रिपोर्ट आई जिसमें बताया गया कि इस व्यापार में हर साल भारत से लगभग बीस हजार से पच्चीस हजार कंकालों की तस्करी की जाती है और भारत से बीस हजार से पच्चीस हजार कंकालों की तस्करी एक बड़ा आंकड़ा है। बीस हजार से पच्चीस हजार तक कंकालों का मतलब हो गया कि इतने लोग मरे, मरने के बाद उनका शरीर आगे ट्रांसफर हुआ है, ये सब कुछ हुआ है। और ये दुनिया में अलग अलग देशों में पहुंचता है, जैसे कि अमेरिका पहुंचा, जापान पहुंचा, यूरोप के अनेक देशों में पहुंचा, जहां पर ये डेड बॉडीज पहुंचती है, कंकाल पहुंचते हैं, उसके बाद इनके ऊपर एक्सपेरिमेंट्स किए जाते हैं, मेडिकल जो भी प्रयोग हो सकते हैं वह सब प्रयोग किए जाते हैं। स्टूडेंट्स इन्हीं बॉडी से चीज़ों को समझते जानते हैं और आगे अपनी पढ़ाई करते हैं। तो इसी वजह से दुनिया के अलग अलग देशों में सप्लाई होती है और यही सप्लाई चेन कुछ लोगों के लिए एक मोटी कमाई का जरिया भी बनी हुई है। लोग अवैध व्यापार कर रहे हैं और बहुत मोटी रकम कमाते हैं इन सब चीज़ों से, ये होता है। ठीक है, तो कानूनी और नैतिक उल्लंघन भी होता है यहाँ पर, ये भी देख रहे हैं। मानव अवशेषों का व्यापार भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 का उल्लंघन करता है। अनुच्छेद 21 कहता है कि आपको प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है, इसमें जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार भी शामिल है। प्राण और दैहिक स्वतंत्रता आपको मिलेगी, यानी कि आपको अपनी जान पर, अपने शरीर पर पूरी तरह से अधिकार मिला हुआ है, आपको जीवन जीने का अधिकार है, आपको व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार है, ये सब कुछ संविधान के अनुच्छेद 21 में शामिल है। अब संविधान के अनुच्छेद 21 को इस रूप में भी परिभाषित किया गया है कि अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु के बाद भी व्यक्ति की गरिमा बनी रहेगी, यानी कि शरीर का जो सम्मान था आपको वो सम्मान मरने के बाद भी देना होगा। कई बार ये चीजें देखी गई देश भर में कि डेड बॉडीज के साथ में रेप की घटना हुई। जब ये मामले आगे पहुंचे तो पता लगता है कि मरने के बाद ऐसा माना जा रहा था लोगों के द्वारा कि अब इसका कोई सम्मान नहीं है, इज्जत नहीं है। पर कोर्ट में जब चीज आई तो कोर्ट ने कहा कि नहीं, मरने के बाद भी व्यक्ति की इज्जत है, सम्मान है, गरिमा है, इसको नुकसान नहीं पहुंचाया जाना चाहिए। तो इसी वजह से उन्होंने माना कि जो व्यक्ति मर चुके हैं, उनकी बॉडीज है, उसका भी सम्मान पूरा होना चाहिए, गरिमा का पूरा अधिकार उनको मिला हुआ है। ठीक है, तो कानूनी उल्लंघनों से परे यह व्यापार नैतिक और मानवाधिकार संबंधी चिंताओं को भी जन्म देता है और इन सभी घटनाओं की वजह से सबसे ज्यादा नुकसान होता है समाज के हाशिए के परे लोगों को। जो पिछड़ी जातियां हैं, जो गरीब हैं आर्थिक रूप से, उन्हें खासतौर पर टारगेट किया जाता है। अगर कभी उनके घर के लोग मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु होने के बाद उनसे कांटेक्ट किया जाता है, उनसे बोला जाता है कि आपको पैसे दिए जाएंगे अगर आप इस डेड बॉडी को हमें दे देते हैं तो। अब लोग सोचते हैं कि परिवार का सदस्य चला गया है, जिंदा तो दोबारा नहीं होगा, लेकिन बाद में अगर इससे कुछ अर्जित हो जा रहा है, कुछ प्राप्त हो जा रहा है धन, तो अच्छी बात है। एक कहावत चलती है बहुत सारे लोगों के गांव में कि मरा जिंदा हाथी लाख का, मरा सवा लाख का। तो बहुत सारे लोग जो हाशिए पर ना, वो यही वाली स्थिति सोचते हैं कि जीते जी व्यक्ति ने चलो जो किया किया, लेकिन डेड बॉडी के पैसे मिल रहे हैं, कम से कम इससे बिटिया की शादी हो जाएगी, घर का सामान आ जाएगा, थोड़े से जीवन सुधर जाएगा। लोग इस वजह से बेच देते हैं और एक अच्छी खासी रकम ऑफर की जाती है, क्योंकि डेड बॉडीज का जो व्यापार है ना, बहुत मोटे पैसे वाला व्यापार है। इलीगल कामों में इसी प्रकार से चीजें होती हैं। तो हाशिए पर पड़े हुए लोगों को जानबूझ करके टारगेट किया जाता है और उनसे कहा जाता है कि आपके जो भी एक परिवार के लोग हैं, आप इनके शरीर को बेच दीजिए हमें, ताकि आपको पेमेंट मिल जाए, हम आपको पेमेंट कर देंगे। और लोग अग्री भी कर जाते हैं, तो ये दिक्कतें होती हैं, सब कुछ देखा गया है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने भारत के कानून ढांचे में एक महत्वपूर्ण अंतर को उजागर किया है, अंतर किया, महत्वपूर्ण कमी को उजागर किया है। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन कहता है कि भारत में मृतकों के अधिकारों की रक्षा के लिए कोई भी खास कानून आपने नहीं बना रखा। आपके देश में ऐसा कानून होना चाहिए जो मरे हुए लोगों के अधिकारों की भी रक्षा करे, क्योंकि डेड बॉडीज के साथ में बड़ा ही बुरा सलूक किया जाता है देश में, हम लोग ये देखते हैं। बहुत बार लोगों की डेड बॉडीज को नाले में ही बहा दिया जाता है क्योंकि कोई उनका परिचित नहीं मिल पाता, कहीं भी जला दिया जाता है, या कई बार ऐसा भी देखा कि डेड बॉडीज कई बार सड़कों पर या किसी अलग स्थान पर पड़ी रहती हैं, कोई ध्यान नहीं देता। इससे उनके जो अधिकार थे जीवित रहते हुए, तो कह रहे हैं कि वही अधिकार उनको मरने के बाद मिलने चाहिए, सम्मान चीजों का रहना चाहिए तब तक कि देह का अंत नहीं हो जाता, देह के अंत तक चीजें बनी रहनी चाहिए। देश में कुछ कानून होना चाहिए उनके अधिकारों के लिए जो कि नहीं है। अदालत कहता है कि मृतकों की गरिमा को बनाए रखने के लिए महत्व दिया जाए, ये चीजें हैं जैसा कि आपको मैंने अभी बताया। ये बात कोर्ट ने बताई थी वर्ष 1989 में एक ऐतिहासिक परमानंद कटरा बनाम भारत संघ मामला आया था, जिसमें कहा गया कि अनुच्छेद 21 में निहित जीवन, निष्पक्ष व्यवहार और गरिमा का अधिकार व्यक्ति के मृत शरीर तक विस्तारित है। यानी कि अगर व्यक्ति को जीते जी उसको जीवन जीने का अधिकार मिला हुआ है, निष्पक्ष व्यवहार का अधिकार है, गरिमा का अधिकार है, तो ये अधिकार तब तक उसके पास रहेगा जब तक कि उसके शरीर का अंत नहीं हो जाता। यानी कि व्यक्ति की मृत्यु हो गई है पर मृत्यु के बावजूद उसके पास वे सभी अधिकार हुए हैं और बने ही रहेंगे। मरणोपरांत अधिकार मृतक को कानूनी व्यवस्था में नैतिक दर्जा प्रदान करने के लिए दिया गया है। चीजें क्लियर हैं, तो इसी वजह से ये सभी चीजों को एक्सप्लेन किया गया, कोर्ट ने चीजों को समझा और आगे प्रस्तुत भी कर दी। क्लियर इतना? तो ये सारी बातें कोलकाता को एक प्रकार से लाशों के व्यापार की राजधानी बनाने की, कैसे कोलकाता बनी लाशों के व्यापार की राजधानी, कैसे भारत में हो रहा है लाशों का व्यापार, कानून क्या कहते हैं, मृत लोगों के भी अपने अधिकार हैं जिसकी बात हम लोगों ने की, और इतना कुछ जानने समझने का एक सरल सा प्रश्न आप लोग की स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि अनुच्छेद 21 में निहित जीवन और गरिमा के अधिकार व्यक्ति के मृत शरीर तक विस्तारित होते हैं? मिनर्वा मिल्स बनाम भारत संघ मामला, परमानंद कटरा बनाम भारत संघ मामला, एस आर बोम्मई बनाम भारत संघ मामला और आर पी कपूर बनाम भारत संघ मामला। बहुत इजी है, अभी ही बताया आप लोग को और आप लोग बहुत अच्छे से आंसर भी दे सकते हैं इस प्रश्न का, तो आंसर जरूर दीजिएगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव और इंपॉर्टेंट लगी है तो बाकी साथियों तक भी शेयर जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक के बिना नहीं जाइएगा और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बने रहिएगा sanskriti ias यूट्यूब चैनल पे। बाकी बातें होंगी हमारी अगली वीडियो में कुछ नए विषयों के साथ, लेकिन तब तक के लिए दीजिए मुझे विदा। Thank you so much.